शहर में पिछले पंद्रह दिन से तेंदुए ने वन विभाग की नींद उड़ाकर रखी है। तेंदुआ कभी नैनो तो कभी टीसीएस इन्फोसिस में दिखाई दे रहा है। आज सुबह नैनोद गाँव में पशु पर तेंदुए ने हमला किया। वन विभाग की तेंदुए को पकड़ने की कोशिशें अब तक नाकाम रही हैं। वन विभाग के डीएफओ ने जल्द ही इसे पकड़ने की बात कही है। साथ ही तेंदुए को पकड़ने के लिए वाइल्ड एक्सपर्ट की टीम को भी रवाना किया गया। वन विभाग की टीम ने नैनो गाँव में सर्च ऑपरेशन चलाएगा। इसे लेकर ग्रामीणों को अलर्ट भी रहने को कहा गया है।
Indore में पिछले पंद्रह दिनों से ऑपरेशन तेंदुआ चल रहा है, लेकिन अभी तक तेंदुआ पकड़ में नहीं आया है। लेकिन तेंदुए का जो मूवमेंट है वो लगातार उसकी तस्वीर भी सामने आ रही है। इस वक्त मेरे साथ में डीएफओ जो इंदौर के हैं वो मौजूद हैं। सर, तेंदुए ने कल देर रात फिर एक गाय पर हमला किया, क्या क्या उसकी पुष्टि हो चुकी है? क्योंकि एक्सपर्ट के पास आपने भेजा था एक टीम को लेकर कि शायद वो तेंदुआ है या नहीं।
ये पुष्टि हो चुकी है कि जो गाय को घायल किया है वो तेंदुए ने ही किया है। उसके पगमार्क पगमार्क जो देखे गए हैं उससे स्पष्ट हो गया कि वो तेंदुआ ही है।
आ, सर, नैनो क्षेत्र में बार बार तेंदुआ को देखा जा रहा है, कुछ लोगों ने अपने घर से भी वीडियो बनाए थे, दहशत का माहौल है, किस तरीके से अब लोग वहां पे अलर्ट पे रहें, क्या सावधानियां रखें, क्या कहेंगे?
आ, लोगों को तो मैं पिछले पंद्रह दिन से लगातार हमारी तीन रेस्क्यू टीम लगी हुई है और वहाँ सबको ये अलर्ट कर रही है कि सुबह साढ़े पाँच बजे से साढ़े सात बजे तक बच्चे बाहर ना निकले और शाम को साढ़े पाँच बजे से साढ़े छः बजे तक रात लेट नाइट ना निकले। तेंदुए का जो मूवमेंट होता है ये दो ही समय पे ज़्यादा होता है। तो मैंने सभी जगह जब नैनोद वाली जितनी भी कॉलोनी है मैं खुद ही जहाँ जहाँ गया हूँ सबको अनाउंस भी किया है। वहाँ के सरपंच साहब लोगों को बोला, कॉलोनी के जो सेक्रेटरी लोग हैं उनको भी समझाइश दी कि आप बच्चों पे विशेष करके ध्यान रखें। लेकिन आज जो रात की घटना से ये स्पष्ट हो गया कि तेंदुआ इस क्षेत्र में है, क्योंकि इसका यहाँ पे नैनो क्षेत्र में हैबिटाट है। पहले भी ये आज से अगर 20 साल 30 साल पहले बात करें तो ये अच्छा घना क्षेत्र था यहाँ पे, तो वो स्वाभाविक है कि हर आदमी अपने हैबिटाट में तो आता ही आता है।